हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, normal delivery कब होने वाली है, कितने दिन में होने वाली है, कितने दिन बचे हुए हैं, अब क्या normal delivery होने में कुछ ही समय बाकी है? एक घंटे, दो घंटे, पाँच दिन, दस दिन या फिर बीस दिन, कैसे पता चलेगा कि normal delivery मेरी कब होने वाली है? ऐसी बहुत सारी उलझने आपके मन में भी चलती रहती हैं। जब आप pregnancy के लास्ट के चरणों में होती हैं, जब आपकी ड्यू डेट पास आने वाली होती है, सो आपको केवल एक लक्षण मैं बताऊंगी, अगर ये दिखाई देता है then आपकी normal delivery बहुत क्विकली होने वाली है, जल्दी होने वाली है और आपको घबराना नहीं है, सिजेरियन सेक्शन प्लान नहीं करना है। वीडियो आपके लिए बेहद हेल्पफुल है, पूरा देखिए ताकि स्किप करने से आपको कोई भी इंफॉर्मेशन ना पूरी नहीं मिल पाती है, फिर वही क्वेरी आप कमेंट सेक्शन में करते हैं। सो वीडियो को पूरा देखा करिए ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाए। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेक श्योर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन करिए ताकि मेरे आने वाले महत्वपूर्ण वीडियोस की पूरी जानकारी आप तक पहुंच पाए, सही और सटीक जानकारी आपको मिल सके। देखिए फ्रेंड्स, जब आपकी normal delivery की प्रक्रिया स्टार्ट होती है तो वो कुल चौंतीसवां हफ्ता चलता रहता है। जब बच्चा सर ऊपर किए हुए होता है तो वो नीचे की तरफ आने लगता है हेड डाउन पोजिशन में, और पैर उसका ऊपर की ओर हो जाता है। जब हेड डाउन करता है बच्चा तो आपके पेल्विक मसल्स यानी आपके हेयर लाइन जो होते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है। साथ ही साथ हेयर लाइन के नीचे ही जो आपके पेल्विक मसल्स होती हैं वहीं से पेल्विक गर्डल स्मूथली खुलने लगता है और आपकी normal delivery हो पाती है। जब ऐसा होता है तब उस समय आपके बच्चेदानी के मुंह पे लगा होता है एक म्यूकस प्लग नाम का चिपचिपा पदार्थ, जो कि रंगहीन होता है, गंधहीन होता है। कई बार जब ये टूट कर निकलता है, क्योंकि हेड डाउन से काफ़ी ज़्यादा पेल्विक एरिया पे मसल्स प्रेशर पड़ता है, फ्लेक्सिबल होने लगते हैं, आपके पेल्विक गर्डल्स खुलने लगते हैं, cervix का मुंह ओपन होने लगता है, डायलेशन प्रोसेस स्टार्ट होता है। तो ऐसी कंडीशन में जब आपके बच्चेदानी से ये चिपचिपा पदार्थ निकलता है तो हो सकता है कभी ये पिंक कलर का हो, कुछ ब्लड के स्पॉट्स इसमें मिले हुए हों, ये क्रीम कलर का भी हो सकता है। ये आपकी normal delivery के वन वीक पहले से निकलना स्टार्ट होता है। Then उसके बाद आपको कॉन्ट्रेक्शन पेन्स आना स्टार्ट होते हैं, ये भारी मात्रा में निकलना चालू हो जाता है। बहुत बार महिलाएं घबरा जाती हैं उनके पैंटी में क्योंकि इस तरीके का लगा हुआ दिखाई देता है। तो ये गुड ऑफ साइन है कि आपकी normal delivery होने वाली है। तीन से चार दिन में या पाँच दिन में आपकी normal delivery हो जाएगी। बाकी के जो symptoms होते हैं कॉन्ट्रेक्शन पेन्स के वो भी आने लगेंगे या फिर वाटर की थैली फट सकती है। तो ये जो स्टेज होता है वो महिलाओं के लिए बेहद क्रूशियल और इम्पॉर्टेंट होता है। अगर ऐसा कुछ भी आप फील करती हैं, आप पैंटी चेक करती हैं, वॉशरूम जाती हैं, आपको ऐसा अनुभव होता है तो उस समय तो आप पैंटी लाइनर का इस्तेमाल करिए, बट आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल होने की ज़रूरत नहीं है। आपको वेट करना है प्रॉपर, ताकि आपको जो भी और symptoms आने वाले हैं, जो पेन आते हैं बहुत ज़्यादा तेज़, ये सब जो आना है वो आने लग जाए और आपकी normal delivery बहुत ईजी हो जाए। कई बार ऐसा भी होता है कि ये म्यूकस प्लग पता नहीं होता है महिलाओं को कि कैसा होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पिक मैंने लगाई है। ये म्यूकस प्लग जो है आपको किस कलर का दिखाई देगा, क्रीम या तो पिंक कलर का, इसी कलर का दिखाई देता है, या फिर बिल्कुल ही कलर नहीं होता है, क्रीम कलर का ही होता है। ये भारी मात्रा में भी निकल सकता है नौवें महीने में। दोस्तों, जब आपको इस तरीके का फील होने लगे आप तुरंत हॉस्पिटल बैग पैक कर लीजिए। जो ज़रूरी सामान है आपको उसे समय से रेडी करके रखना चाहिए, क्योंकि अब कभी भी आपकी normal delivery आ सकती है। तो ये म्यूकस प्लग जो है वो बहुत सारी महिलाओं को आते हैं, जिनको नहीं आते हैं उनको दूसरे लक्षण महसूस होते हैं। वाटर ब्रेकिंग की, यानी पानी की थैली से रिसाव होना, जो बच्चा जिसमें एमनियोटिक फ्लूइड में रहता है, या फिर सडन वो फट जाती है, या फिर बहुत ज़्यादा आपको कॉन्ट्रेक्शन पेन्स बढ़ जाते हैं जिसकी डेंसिटी कम होने लगती है, तो तुरंत इमीडिएट आपको डॉक्टर के पास जाना है। I really hope कि आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी आपको अगर लगता है कि नौवें महीने में आपकी डिलीवरी का कुछ भी क्वेश्चंस रह गया है या प्रेग्नेंसी से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। आप अपना रखिए पूरा ध्यान। टेक केयर दोस्तों, thanks for watching.